कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जहां पे मैंने बताया था एक Credit Card से दूसरे Credit Card का बिल आप कैसे पेमेंट कर पाएंगे। उसी वक्त मैंने आपको बताया था मैं एक वीडियो ऐसा आप लोगों के लिए आऊँगा जहां पे कोई मर्चेंट नहीं चाहिए, मतलब कोई मर्चेंट नहीं चाहिए। क्यों? आप सभी को पता है रुपे Credit Card से अगर आप RuPay credit card to bank transfer करने के लिए जाएंगे तो कोई ना कोई मर्चेंट होना चाहिए। विदाउट मर्चेंट आपका credit card to bank transfer नहीं होगा। मगर इस वीडियो में मैं फर्स्ट टाइम ऑन यूट्यूब मैं आपको बताऊंगा आप कैसे without merchant credit card to bank transfer कर पाएंगे। जी हाँ, अभी बहुत सारी भाई बताएंगे सर रुपे कार्ड तो नहीं है मेरे पास। देखिए, अगर आपको लूटना है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो कि credit card to bank transfer, तो आपके पास रुपे Credit Card होना चाहिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाए जाके आप HDFC या आप HDFC या बैंक ऑफ बड़ौदा BOB का आप रुपे Credit Card ले लीजिए, वो भी लाइफ टाइम फ्री हो जाएगा। जैसे कि देखिए HDFC में अभी HDFC जो रुपे क्रेडिट उसको मत लीजिए आप, क्योंकि देखिए वहाँ पे लिमिट ज़्यादा नहीं मिलता है। नियो कार्ड जो HDFC का नियो Credit Card होता है उसको ले लीजिए, क्योंकि उसमें आपको लिमिट ज़्यादा मिलेगा। लिमिट ज़्यादा मिलेगा तभी तो आप credit card to bank transfer ज़्यादा कर पाएंगे ना। तो अगर आपको अच्छा लिमिट नहीं मिलता है तो वो Credit Card लेके आप क्या करेंगे? इसलिए आप HDFC जो नियो Credit Card है वो अप्लाई कर दिए। बहुत सारी भाई को विदाउट इनकम प्रूफ आपको मिला है और उसका भी वीडियो मैं आपको दे दूंगा कि कैसे आपको विदाउट इनकम प्रूफ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और अप्लाई लिंक उसके साथ BOB भी है, BOB से मैं आपको करके दिखाऊंगा। BOB भी लाइफ टाइम फ्री है, उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ये दो कार्ड आपको लेना चाहिए क्योंकि credit card to bank transfer अगर आपको आसानी से करना है वो भी फ्री में, तो ट्रिक क्या है? ट्रिक है इसके लिए आपको लगेगा फाई बैंक का अकाउंट। अभी किस जो भाई के पास फाई बैंक अकाउंट नहीं है, आप मेरा डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे एक लिंक मिलेगा फाई बैंक का, उसमें जाके जीरो बैलेंस अकाउंट होता है, इसमें जाके अकाउंट क्रिएट कर लीजिए, 3000 आप ऐड कीजिए, उसके बाद UPI से आप आपका बैंक में ले लीजिए। इसी ट्रिक से आप 3000 ऐड कीजिए तो इसमें आपको क्या फ़ायदा होगा, इसमें आपको फर्स्ट टाइम ये ऐड मनी करने के लिए आपको फ्लैट 100 का आपको मिल जाएगा बैंक में। तो इसीलिए मैंने कहा कि 3000 ऐड कीजिए, उसके बाद तुरंत आप UPI से बैंक में ले लीजिए, तो फ्री में आपको 100 फायदा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, फाई अकाउंट जिसके पास है आप इस तरह होम पेज में आइए। आने के बाद मैंने टू टू हंड्रेड करके आपको दिखा रही हूँ, 200 आप ऐड कीजिए। करने के बाद ऐड मनी ऑप्शन पे जाइए। जाने के बाद यहाँ पे आप देखिए बहुत सारी ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको चूज करना है पेटीएम, फोन पे या भीम, जो भी UPI, क्योंकि आपको पता है पेटीएम, पेटीएम पे भी आप आपका रुपे जो Credit Card है उसको आप पहले से वहाँ पे लिंक कीजिए।
अगर आपके पास लिंक नहीं है, और लिंक कैसे करना है आपको पता है, रुपे Credit Card को। अगर आपके पास फ़ोन पे है तो फ़ोन पे में भी आप रुपे Credit Card जो है उसको लिंक कर दीजिए। जैसे मेरा लिंक है तो मैंने क्या किया, यहाँ से मैंने ये फ़ोन पे को चूज़ कर लिया। उसके बाद इस तरह पेज आएगा, उसके बाद ऐड मनी पे मैंने गया, फ़ोन पे को चूज़ कर लिया। करने के बाद रीडायरेक्ट हो गया मेरा फ़ोन पे में। अभी फ़ोन पे में देखिए मेरा ऑलरेडी रुपे Credit Card ऐड है, देखिए बीओबी है, कोटक है, एच डी एफ सी। तो मैं क्या किया, मेरा बीओबी को चूज़ कर लिया पेमेंट करने के लिए, और यूपीआई से ई पिन से मैंने पेमेंट कर दिया, मेरा पेमेंट हो गया सक्सेसफुल। मैंने क्या से देखिए Credit Card से बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया, वो भी विदाउट मर्चेंट, क्योंकि फाई एक बैंक अकाउंट है, वो कोई मर्चेंट नहीं है, इसके लिए कोई, क्योंकि बहुत सारी भाई के पास मर्चेंट नहीं है, यही प्रॉब्लम होता है। बहुत सारी रिक्वेस्ट आता है, कहाँ पे रिक्वेस्ट आता है? टेलीग्राम पे। सर कुछ ऐसा ट्रिक बताइए, मेरे पास रुपे कार्ड है, उसको बैंक में लेना है सर, क्योंकि मेरे पास तो सर मर्चेंट नहीं है। तो आज आपके लिए ये वीडियो है, और आपको भी इस तरह कोई रिक्वेस्ट या आपके रिक्वेस्ट पे वीडियो चाहिए तो टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसमें ज़रूर जाके आप वहाँ पे ऐड हो जाइए, क्योंकि टेलीग्राम भी ऐसे जरिया जहाँ पे मैं आपको प्रूफ दे पाऊँगा। तो ऐसे मेरा देखिए पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद मेरा पेमेंट आ गया मेरा बैंक में, फाई अकाउंट में आ गया। अभी फाई अकाउंट से बैंक में कैसे लेना है, क्योंकि बैंक की अकाउंट है एक फाई, अभी वो तो नहीं आप बताएंगे सर बैंक, क्योंकि सीधा आपका बैंक में आ गया विदाउट मर्चेंट। तो ये फर्स्ट टाइम है। अभी इसके बाद क्या करना होगा, अगर आपका अभी मैंने क्या किया, मेरा जो मैंने ट्रांसफ़र किया उसका बिल आएगा नेक्स्ट मंथ, तो इसके लिए मैं Mobiwkik Extra में इन्वेस्ट कर दिया, उसमें मुझे ट्वेल्व परसेंट मिलता है, मतलब कि पर डे मुझे इंटरेस्ट मिलेगा वन परसेंट, तो मैं उससे प्रॉफिट कर लूँगा। उसके बाद मेरा ही ट्रिक से मैं टू परसेंट जो है मेरा, उसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा, टू परसेंट आपको मिलेगा Credit Card का बिल पेमेंट पे। तो अब जब मैं पेमेंट कर दूंगा तो मेरा फ्री में ट्रांसफ़र भी हो गया, उसके साथ मेरा इनकम भी हो गया Mobiwkik से, और उसके साथ मैं टू परसेंट पे Credit Card का बिल भी दे दूंगा। तो यही था आज का छोटा सा एक वीडियो। आशा करती हूँ वीडियो अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए।